आज भी याद है मुझे वो दूर गूंजता ट्रेन का हॉर्न, जो आज भी मुझे अपनी ओर खींचता है और जिसमें मुझे अपना भविष्य नजर आता है। और सच कहूं तो अब वही मेरा जुनून है, वही मेरी जिद है और वही मेरा सपना।
तो आपकी इसी जिद जुनून और आपके सपने को पूरा करने के लिए हमेशा की तरह एक बार फिर आपके साथ खड़ा है आपका अपना SSC MAKER परिवार, जिसने सपने देखने वाले लाखों बच्चों के सपनों को अपना सपना माना और पूरी जान झोंक कर उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाया।
तो यदि आप में भी है वही जिद और वही जुनून, तो हम हैं आपके साथ। रेलवे में एएलपी तथा टेक्नीशियन बनने का सपना देख रहे विद्यार्थियों के लिए SSC MAKER लेकर आया है पायलट बैच, जिसे बेहतरीन अनुभवी अध्यापकों की टीम ने मुख्य रूप से रेलवे एएलपी तथा टेक्नीशियन के एग्जाम के लिए तैयार किया है।
तो देरी किस बात की, आज ही ज्वाइन करें हमारा पायलट बैच और अपने सिलेक्शन की जिम्मेदारी हमें सौंप दे।
पायलट बैच ज्वाइन करने के लिए डाउनलोड करें SSC MAKER ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सभी? मैं सोनी चौधरी एक बार फिर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार SSC MAKER में। एक बार सभी बच्चे बताएंगे आवाज़ आ रही है या नहीं, जल्दी से फिर स्टार्ट करेंगे आज का सेशन। आज हम डिस्कस करेंगे साइंस के जो जनरल साइंस है उसके 50 महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं, है ना। तो साइंस के एक दो एक दो क्वेश्चंस आपको मिलेगा SSC GD में ज़रूर, हर शिफ्ट में आपको मिलने वाला है, है ना। कोई भी ऐसा शिफ्ट नहीं होगा जिसमें साइंस से क्वेश्चंस ना पूछे गए, लेकिन सामान्य विज्ञान से ही क्वेश्चंस आएंगे, न्यूमेरिकल आपके नहीं पूछे जाते। वो एएलपी वगैरह जो टेक्नीशियंस की पेपर होते हैं वहाँ पर आता है। यहाँ पर आपको सामान्य जानकारी ही आपसे एग्जामिनर पूछता है कि आप कितना अवेयर हैं किसी चीज़ को लेकर, ठीक है। तो एक बार फिर से स्वागत है आप सभी बच्चों का, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। कैसे हैं बताएंगे। चलिए भाई, राधे राधे, राजवीर, शिल्पा, रतन, साहिल, दुर्गा, पूजा, भोला, आदित्य, रोहित, <clears throat> अनूप कुमार, भावेश, अर्जुन, विक्की, आंसू, रोनी, संज्ञा। चलिए एक बार सभी बच्चे मिलकर सेशन को लाइक करें, शेयर करें। टोटल 50 क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे, तो एक बार देखेंगे क्वेश्चंस का जो लेवल है, किस प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं भाई। चलिए पहला क्वेश्चन है कि मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है, है ना। मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि जो है ये कौन सी होती है, which is the largest gland in the human body, है ना। तो सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? हड्डी की बात नहीं कर रहा है, ग्रंथि की बात कर रहा है। ये अग्नाशय है, जिगर है, किडनी है, या फिर दिल्ली है, आ, दिल है। तो ये हो जाएगा अग्नाशय, है ना। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका? ए सही हो जाएगा, अग्नाशय होती है। अच्छा, अगर वहीं पर हड्डी की बात कर ली जाए, है ना, जो बोन्स होती है, सबसे बड़ी हड्डी होती है, ये कौन सी होती है भाई, है ना, ये कौन सी होती है? अगर हड्डी की बात कर ली जाए तो हड्डी होती है, इसको फीमर कहते हैं, इसको कहते हैं फीमर या जांग की हड्डी, है ना, जांग की हड्डी, है ना, जांग की हड्डी इसको कहा जाता है। अच्छा, सबसे छोटी कान की हड्डी होती है जिसको स्टपीज बोलते हैं, इसको स्टपीज बोला जाता है, ध्यान रखेंगे। क्लियर है यहाँ तक? यहाँ तक किसी को कोई डाउट बताएंगे? इसको क्या बोलते हैं? फीमर इसको बोला जाता है भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए कि पृथ्वी पर ग्रीन ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए कौन सी गैस जिम्मेदार है, है ना, which is the responsible for green house effect on earth, है ना, जो ग्रीन हाउस के लिए प्रभावित है या प्रभावित करता है पूरी पृथ्वी के वातावरण को, ये कौन सी गैस जिम्मेदार होती है? कार्बन डाइऑक्साइड होती है, मीथेन होती है, नाइट्रिक ऑक्साइड होती है, या फिर ओजोन होती है। क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर हो जाएगा अगेन फिर से ए, ये कार्बन डाइऑक्साइड है, है ना, ये क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड है, ध्यान रखिएगा। वहीं पर अगर मीथेन की बात की जाए तो ये धान के खेतों से निकलता है मीथेन, या फिर जो खान होती है खानों से निकलता है मीथेन गैस, है ना। नाइट्रिक ऑक्साइड जो है ये क्यों प्रसिद्ध है, इसको अन्य किस नाम से जाना जाता है बताएंगे। ओजोन जो है ये ओजोन लेयर हमारे वायुमंडल में होता है, पृथ्वी के वायुमंडल में ओजोन परत होती है जो सूर्य की किरणें, जो अल्ट्रावायलेट किरणें होती है ना, अल्ट्रा वायलेट किरणें होती हैं, इनको आने से रोकती है। और धीरे धीरे जो ओजोन परत है इसका क्षरण हो रहा है, या कह सकते हैं इसको कम किया जा रहा है, ठीक है ना, उसको कम किया जा रहा है। तो ये रीजंस क्या हैं, है ना, जैसे आप एसी वगैरह चलाते हो, फ्रिज वगैरह चलाते हो, तो उससे जो हमारा वातावरण है, वातावरण में जो लेयर्स है ओजोन की, इसमें छिद्र हो रहा है, है ना, इसमें छिद्र हो रहा है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही हो जाएगा भाई। ये है CO2, ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? ये नाभिक को कहा जाता है, ये माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को कहा जाता है, या गोल्गी उपकरण को कहा जाता है। तो कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं, है ना, कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है भाई? चलिएगा एक बार सभी बच्चे सेशन को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। हाँ, बंद करना है, एसी फ्रिज को बंद करना है, ठीक है ना, एसी फ्रिज को बंद करना है। बहुत बढ़िया, चलिएगा, बहुत बढ़िया भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया को ही कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। अच्छा, कोशिका जो है, कोशिका का खोज किसने किया था? कोशिका का जो खोज है ये किसने किया था? अगर आपसे क्वेश्चंस पूछ लिया जाए तो रॉबर्ट हुक का आपने नाम सुना होगा, है ना, रॉबर्ट हुक का आपने नाम सुना होगा। इन्होंने कोशिका संरचना की एक तरीका से थ्योरी को विकसित किया था। क्या बता सकते हैं कब इन्होंने ये आ, थ्योरी दी थी कोशिका की? कोशिका स्ट्रक्चर या संरचना की थ्योरी इन्होंने कब दी थी, बताएंगे एक बार जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, जल का रासायनिक सूत्र क्या है? CO2 कहा जाता है, H2O इसको कहा जाता है, H2O इसको कहते हैं, O2 इसको कहा जाता है, या CH4 इसको कहा जाता है, या CH4 इसको कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर है ना, बताइएगा what is the chemical formula of water? Water का केमिकल फॉर्मूला कौन सा है भाई, है ना, वाटर का केमिकल फॉर्मूला कौन सा है बताएंगे। CO2 H2O है ना, H2 होता है जल का रासायनिक सूत्र। CO2 किसका है, क्या बताओगे? CO2 किसका है? अभी हमने बात की थी कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर, है ना, तो ये H2 हो गया पानी का, जल का, वाटर का, ठीक है ना। अच्छा, हार्ड जल किसको कहा जाता है, कठोर जल किसे कहते हैं बताएंगे? कठोर जल, कठोर जल किसे कहते हैं बताइएगा एक बार। नेक्स्ट है, वह कौन सी प्रक्रिया है जिसमें या जिसके द्वारा पौधे सूर्य के प्रकाश का उपयोग करके अपना भोजन बनाते हैं? इसको श्वसन कहते हैं, प्रकाश संश्लेषण कहते हैं, वाष्पोत्सर्जन कहते हैं, या फिर अंकुरण किसको कहा जाता है? What is the process by the which plant make their food using sunlight, है ना, sunlight, D two O, very good, इसको डी टू ओ कहा जाता है। क्या कहते हैं इसको? डी टू ओ कहा जाता है। वेरी गुड भाई, बहुत बढ़िया। बिट्टू, सागर, कृष्णा, विकास, मनीष, मोनिका शर्मा, अंकित शर्मा, संदीप, सीनू, कपिल, कपिल यादव, शानी, साहिल चौधरी। चलिए बहुत बढ़िया, इसको प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है। क्या कहते हैं इसको? इसको प्रकाश संश्लेषण या O2 या CO2 नहीं, प्रकाश संश्लेषण इसको कहा जाएगा। और इसी में जो है हमारे पौधे क्या करते हैं, अपना भोजन का निर्माण करते हैं, है ना, भोजन का निर्माण करते हैं। ध्यान रखिएगा, फोटोसिंथेसिस इसको कहते हैं। चलिए, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? स्टपीज है, फीमर है, टिबिया है या फिर त्रिज्या है? Which is the smallest bone in the human body. हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी की हम बात कर रहे हैं। मैंने अभी आपको बताया था इसको स्टपीज या कान की हड्डी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? कान की हड्डी भी इसको कहा जाता है। जबकि वहीं पर बात की जाए फीमर की, इसको जांघ की हड्डी कहते हैं, जांघ की हड्डी इसको कहा जाता है भाई। और ये सबसे, ध्यान से सुनिएगा, ये सबसे बड़ी हड्डी है, है ना, मानव शरीर की ये सबसे बड़ी हड्डी है, ध्यान रखिएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के प्रकाश के संपर्क में आने पर मानव शरीर द्वारा किस विटामिन का संश्लेषण होता है? हमारे शरीर जो है इसमें विटामिन की आवश्यकता होती है। आप इसको अन्य सोर्स यानी कि बाहर से आ, कह सकते हैं कि आ, ग्रहण करते हैं, जैसे आप स्टेमिना बढ़ाने के लिए यूज करते हैं, है ना, सप्लीमेंट वगैरह का यूज़ करते हैं। तो इसी प्रकार से विटामिन डी हमें जो मिलता है ये सूर्य की किरणों के प्रकाश जो होता है ना, सूर्य की किरणें होती हैं प्रकाश, उसके टच में आने पर, उसके टच में आने पर यानी कि कुछ समय के लिए अगर आप धूप में बैठ जाएं, सूर्य की किरणें अपने बॉडी पर लगने दें, तो उससे आपका जो विटामिन डी है ये एक्टिव हो जाता है। इनएक्टिव होता है ये एक्टिव हो जाता है। ये एक शब्द होता है ना कि विटामिन डी मिलता है, विटामिन डी हमारे बॉडी में ऑलरेडी होता है, लेकिन उसको एक्टिव करने के लिए हमें किसी मीडियम की या माध्यम की आवश्यकता होती है, और वो माध्यम होता है प्रकाश की किरणें यानी कि सूर्य की किरणें। ऐसा नहीं कि सूर्य विटामिन डी भेज रहा है हमारे पास में, ऐसा होता तो थोड़ा सा आप रिजर्व करके भी रख सकते थे, है ना, ऐसा नहीं है, वो एक्टिव करना होता है। ठीक है, चलिए तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही हो जाएगा। अच्छा, इसकी कमी से कौन सा रोग होता है भाई? क्वेश्चंस बनते हैं, जैसे विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है, है ना, रतौंधी रोग होता है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है, स्कर्वी रोग हो जाता है, है ना। विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का जमना, रक्त का थक्का जमना, रक्त का थक्का जमना, ठीक है ना। तो डी की कमी से कौन सा रोग होता है भाई? विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है बताइएगा। रिकेट्स, है ना, रिकेट्स, बहुत बढ़िया। कौन सा होता है? रिकेट्स होता है, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? आपके सामने चार ऑप्शंस हैं, ये अलेक्जेंडर फ्लेमिंग है, लुई पास्चे है, मैरी क्यूरी है या जोसेफ लिस्टर हैं।
जोसेफ लिस्टर हैं। तो ये खोज किसके द्वारा की गई थी? ये खोज किसके द्वारा की गई थी बताएंगे जल्दी से, फटाफट आंसर करना है भाई, फटाफट आंसर कीजिएगा कि ये खोज किसके द्वारा की गई थी। वेरी गुड, ठीक है। तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग हो गया, लुई पाश्चे हो गया, मैरी क्यूरी हो गया, जोसेफ लिस्टर हो गया। क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर हो जाएगा ए, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी पेनिसिलिन की खोज 1928 में। कब? 1928 में, ध्यान रखना। लुई पाश्चे ने किसकी खोज की थी, क्या बता सकते हैं? पाश्चुरीकरण विधि आपने सुना होगा, पाश्चुरीकरण विधि आपने सुनी होगी भाई, जिसमें आपने देखा होगा कि दूध को एक टेम्परेचर पर गर्म किया जाता है, फिर एक टेम्परेचर पर ठंडा किया जाता है, जिससे वो खराब होने से उसको बचाया जा सके, खराब होने से बचाया जा सके। अच्छा, मैडम क्यूरी को नोबेल प्राइज दिया गया था, क्या आप बता सकते हैं किसके क्षेत्र में दिया गया था? आपको ये तो पता है फिजिक्स में इनको मिला था, लेकिन आपको ये बताना है कि किसके विकास के लिए इनको दिया गया था नोबेल प्राइज। अच्छा, भारत में फिजिक्स में या भौतिकी में किसे नोबेल प्राइज मिला है भाई? भौतिकी के क्षेत्र में भारत में किसे नोबेल प्राइज मिला है? आपको लिटरेचर का पता है, है ना, आपको इकोनॉमिक्स का पता है, आपको रसायन का पता है, है ना, आपको चिकित्सा के क्षेत्र का पता है, डॉक्टर हरगोविंद खुराना को दिया गया था। शांति का आपको पता है भाई, है ना। अभी सत्यार्थ प्रकाश को, सत्यार्थ कैलाश सत्यार्थी जो थे, आ, बचपन बचाओ जो उनका फाउंडेशन था, उनको दिया गया था। 2019 में अमर्त्य सेन, सॉरी अभिजीत बनर्जी को दिया गया था इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में। अमर्त्य सेन को इकोनॉमिक्स में मिला 1998 में। तो आपको फिजिक्स में बताना है किसके लिए दिया गया था। सर सीवी रमन 1930 आपके याद होगा, और पहला भारत में दिया गया था 1913 में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को लिटरेचर के क्षेत्र में, है ना। चलिए, जलवाष्प को तरल जल में बदलने की क्रिया क्या कहलाती है? जो जलवाष्प है इसको तरल फॉर्म में, तरल फॉर्म इन द सेंस मतलब लिक्विड में, अभी ये गैस फॉर्म में है और इसको चेंज करना है हमें लिक्विड में, तो इसके लिए हम वाष्पीकरण करेंगे, संक्षेपण करेंगे या ऊर्ध्वपातन इसको करेंगे, वर्षा कराई जाएगी। What is the process of convert water vapour into liquid water called, इसको क्या कहा जाएगा? जल्दी से आंसर करें तो इसको कहेंगे वाष्पीकरण, इवेपोरेशन, है ना, इसको कहते हैं वाष्पीकरण, इवेपोरेशन इसको कहा जाता है। Clear? Question number one, very good. फटाफट से एक बार सभी बच्चे सेशन को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। चलिए, आवर्त नियम और आवर्त सारणी के निर्माण के लिए किससे जाना जाता है? जो आवर्त सारणी के पीरियोडिक टेबल जिसको कहते हैं वही है ना, उसका जो निर्माण किया ये किसने किया? ये दिमित्री मेंडलीव ने किया है, मैरी क्यूरी ने किया है, एंटोनी लवाजियर ने किया है या फिर लिनस पोलिंग ने किया है। किसके द्वारा विकास किया गया है? तो दिमित्री मेंडलीव का नाम आपने सुना होगा। किसका?
दिमित्री मेंडलीव का नाम आपने सुना होगा, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही हो जाएगा, जिन्होंने आवर्त सारणी को विकसित किया है। पीरियोडिक टेबल जो होती है जिसमें अणु परमाणु संख्या क्रमांक संख्या दी जाती है, है ना, ये आप ध्यान रखेंगे। सड़े हुए अंडे की विशिष्ट गंध के लिए कौन सी गैस जिम्मेदार है? जब अंडे सड़े होते हैं ना, सड़े अंडों से बड़ी स्मेल आती है, गंध आती है, तो ये किसके कारण से? हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण से, मीथेन के कारण से, कार्बन मोनोऑक्साइड के कारण से, सल्फर डाइऑक्साइड के कारण से, किसके कारण से उसमें गंध आती है? और बड़ी भयंकर गंध आती है भाई, बहुत ही भयंकर सी गंध आती है उसमें से, आपने देखा भी होगा उसको, है ना। तो ऐसा किस लिए है? ये है मीथेन के कारण, है ना, मीथेन के कारण। किसके कारण? मीथेन के कारण। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, है ना। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका? बी सही होगा। ये मीथेन के कारण से ऐसी गंध उसमें आपको देखने को मिलने वाली है। कौन सी धातु विद्युत की सबसे अच्छी चालक है? तांबा है, चांदी है, सोना है, या फिर एल्यूमिनियम है? या फिर एल्यूमिनियम है, बताएंगे जल्दी से, फटाफट आंसर करेंगे, जल्दी से बताइएगा, फटाफट आंसर कीजिए भाई। सबसे अच्छा चालक, क्योंकि आसान सा क्वेश्चन है ये, इसमें इतना टफ नहीं है कि आपको ज़्यादा अपना दिमाग लगाना पड़े, माइंड खर्च करना पड़े, है ना। आसान सा है। बैड कंडक्टर और गुड कंडक्टर के बारे में जानकारी ले रहा है भाई, बैड कंडक्टर और गुड कंडक्टर के बारे में जानकारी ले रहा है, ठीक है, ठीक है ना। चलिए एक सेकंड भाई, हाँ तो ये क्या हो जाएगा? चांदी यहाँ पर सही हो जाएगा, चांदी यहाँ पर सही हो जाएगा। ये गुड कंडक्टर है, गुड कंडक्टर है। इसके बाद तांबे का यूज करते हैं, है ना। और आपने देखा होगा कि जो पारा होता है ये इसका बेड कंडक्टर का उदाहरण माना जाता है, ठीक है ना। एक लकड़ी जो है बेड कंडक्टर का उदाहरण माना जाता है। क्लियर है? इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा hydrogen sulphide. Option number A सही करेंगे, मीथेन नहीं, हाइड्रोजन सल्फाइड। क्वेश्चन नंबर 11 का 1 करना है, इसको सही कीजिएगा एक बार। क्वेश्चन नंबर 11 का ए आंसर होगा, इसको सही करेंगे, ए इसका सही आंसर होगा भाई। चलिए सही कीजिएगा इसको, ये होता है हाइड्रोजन सल्फाइड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का सामान्य तापमान डिग्री सेल्सियस में कितना होता है? What is the normal temperature of human body is degree Celsius, है ना, इज अ डिग्री सेल्सियस। यानी कि आपने देखा होगा जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर आपका फीवर चेक करता है, है ना। तो फीवर चेक करता है, आपको बताता है कि आपको कितना बुखार है, है ना, आपको बुखार का वो टेम्परेचर जानकर बताता है। तो डिग्री सेल्सियस में पूछ रहा है, ये 36.5 डिग्री सेल्सियस होता है, 37.50 है ना, 37.5 या 38। तो अगर सामान्य देखा जाए, सामान्यतः देखा जाए, जो एक स्वस्थ मानव है इसके बॉडी टेम्परेचर जो होता है, जो हीटिंग पावर बोलते हैं बॉडी टेम्परेचर को, ये 37 होता है, 37.5 होता है भाई, 37.5 सामान्य होता है, ध्यान रखना इसका। ये सामान्य जो होता है ये 37.5 होता है। अगर इसके बाद आपको है तो ये मान के चलिएगा आपको फीवर है, हल्का हल्का फीवर होना स्टार्ट हो गया है, है ना। तो ये seven three thirty seven point five degree Celsius होता है जो सामान्य कैटेगरी में इसको रखा गया है। क्लियर है? चलिए, आवर्त मापने की इकाई क्या है? वोल्ट है, हर्ट्ज है, न्यूटन है या फिर पास्कल है? What is the unit of measuring frequency? आवर्ती बारंबारता जिसको बोलते हैं, इसको मापने की इकाई को क्या कहा जाता है? इसके मापने की इकाई को हम कहते हैं हर्ट्ज कहते हैं, हर्ट्ज कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही होगा, यानी कि बारंबारता जो होती है। अच्छा, न्यूटन जो है ये बल का मात्रक होता है भाई। पास्कल से हम दाब मापते हैं, ये दाब का मात्रक होता है। वाट जो है ये किस में मापा जाता है बताइएगा, वाट से जो मापते हैं किसमें मापते हैं बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अम्लीय वर्षा के निर्माण के लिए कौन सी गैस उत्तरदायी है? यानी कि अम्लीय वर्षा जो होती है किस गैस के उपस्थिति के कारण होती है? ये ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, आ, कार्बन डाइऑक्साइड है या सल्फर डाइऑक्साइड है, बताइएगा। अम्लीय वर्षा भी आपने सुना होगा, है ना, अम्लीय वर्षा भी आपने सुना होगा। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, ठीक है। तो ये होती है सल्फर डाइऑक्साइड नहीं, हाँ बिल्कुल sulphur dioxide, option number D सही हो जाएगा भाई, है ना, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका सही होगा। वह कौन सी प्रक्रिया है जिसके द्वारा पौधे अपनी जड़ों के माध्यम से पानी लेते हैं? इसको परासरण कहते हैं, वाष्पोत्सर्जन कहते हैं, प्रकाश संश्लेषण इसको कहा जाता है, अवशोषण इसको कहा जाता है। What is the process by which plant take water through their roots, है ना। तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? इसको परासरण की प्रक्रिया कहा जाता है भाई, इसको परासरण प्रक्रिया कहते हैं। ऑप्शन ए होगा, ओमोसिस इसको कहते हैं, परासरण की प्रक्रिया, है ना। जड़ से पानी ले जाते हैं, जड़ों से, है ना। आपने देखा होगा ना कि एक पेड़ जो होता है, है ना, ये पेड़ की जड़ें होती हैं इस तरीका से, है ना, इस तरीका से ये पेड़ है, इसकी जड़ें हैं, तो इन जड़ों के माध्यम से ये पेड़ फलता और फूलता है भाई, है ना। इन जड़ों से ही ये पानी ऊपर जाता है। सुमेलित आपको करना है, है ना, इसका सही आंसर आपको बताना है भाई, इसका सही आंसर आप बताएंगे, सही आंसर क्या है। ये विटामिन के की कमी से गेहूं भ्रूण तेल ये मैच करता है, विटामिन डी नींबू है, विटामिन ई कार्ड युक्त तेल है, विटामिन सी नींबू है, है ना। तो इसमें से सही आंसर क्या होगा?
इसका सही आंसर क्या होगा? मैच द फॉलोइंग करना है भाई, है ना। तो इसमें से मुझे लगता है कि आपको एक की ही जानकारी है, है ना, एक की ही जानकारी है कि विटामिन सी नींबू में पाया जाता है भाई। विटामिन सी नींबू में पाया जाता है, तो यहाँ पर आप टिक कर देंगे, क्या ये कर देंगे, विटामिन सी जो है नींबू में पाया जाता है। अब विटामिन के है, इसको अल्फा ध्यान रखेंगे, ए का फोर हो जाएगा। विटामिन डी ये कार्ड युक्त तेल में होता है, ध्यान रखेंगे। और विटामिन ए ये गेहूं भ्रूण तेल है, ये गेहूं भ्रूण तेल है, तो सही हो जाएगा आपका चार तीन एक दो, चार तीन एक दो। तो ऑप्शंस मिलाएंगे, एक दो तीन चार, तीन एक चार दो, दो तीन चार एक, चार तीन एक दो, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा, है ना। ऑप्शन नंबर डी, बी नहीं डी सही होगा भाई, है ना। इसको दोबारा से चेक करेंगे एक बार, दोबारा से देखिएगा, D again, very good. Ebola शब्द से आप क्या समझते हैं? पश्चिमी अफ्रीका में एक विषाणु रोग प्रकोप है, बांग्लादेश में एक विषाणु रोग प्रकोप है, S I A S I S I द्वारा विनाश किया गया सीरिया का एक शहर है। कोई भी विकल्प सही नहीं है, है ना, कोई भी विकल्प सही नहीं है। इबोला वायरस कहाँ पर आया था? अफ्रीका कॉन्टिनेंट में आया था इबोला वायरस, है ना। याद होगा आपके, याद नहीं है तो ध्यान रखिएगा। इबोला एक विषाणु जनित बीमारी है जो कि अफ्रीका कॉन्टिनेंट में आया था। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अट्ठारह का वन सही होगा, है ना, अट्ठारह का ए सही होगा। चलिए, शाकाहारी अधिकतम प्रोटीन पाते हैं, जो शाकाहारी होते हैं, जो नॉनवेज नहीं खाते, है ना, जो नॉनवेज नहीं खाते वो अक्सर प्रोटीन्स के लिए किसका यूज करते हैं? अनाजों का, दालों का, सब्जियों का या फिर दूध का। Vegetarian get maximum protein from, तो ये लेते हैं भाई पल्सेस से, यानी कि दालों से। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पर? ए सही हो जाएगा, है ना, ए सही हो जाएगा, ओ सॉरी बी सही हो जाएगा, या टू जो लिखा है, है ना, ऑप्शन नंबर बी। दालों में प्रोटीन होता है, ध्यान रखेंगे। चलिए, मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित रहता है, यकृत में, त्वचा में, फुसफुस में या वृक्क में। Vitamin is stored in the human body. मानव शरीर में जो रक्त यकृत में, है ना, जो विटामिन ए भंडारित रहता है, ये किस में भंडारित रहता है? बताएंगे फटाफट, जल्दी से फटाफट आंसर करेंगे। बहुत बढ़िया भाई। चलिए, तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पर? मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित रहता है ये यकृत में, जिसको हम लीवर भी कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? लीवर भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा। इसको हम क्या कहेंगे? लीवर कहेंगे। अच्छा, एक क्वेश्चंस का आंसर करेंगे। एक ऐसा रसायन होता है जिससे आपकी त्वचा व बालों का रंग, है ना, त्वचा व बालों का जो रंग है ये डिफाइन करने में सहायक होता है, उसका नाम क्या है? यानी कि बालों का रंग जो होता है, किसी के बालों का रंग सुनहरा है, त्वचा का रंग सुनहरा है, है ना, ब्लैक है, तो ये किसके कारण से ऐसा दिखाई देता है बताइएगा। शहद में मुख्यतः पाया जाता है, प्रोटीन होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, वसा होती है या विटामिन्स होता है, है ना। हनी मेनली कंटेंट्स, तो शहद जो होता है, मधुमक्खी से जो शहद मिलता है आपको, ये किसका एक भंडारित सोर्स है, है ना। शहद में क्या चीज़ें पाई जाती हैं, तो शहद का जो यूज़ है आप कार्बोहाइड्रेट के रूप में कर सकते हैं। अगर आपको इंस्टेंट एनर्जी की आवश्यकता होती है, तुरंत आपको क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए, तो आप या तो गुड़ का सेवन कर सकते हैं, जो गुड़ होता है, है ना, गुड़ का सेवन कर सकते हैं, है ना, या फिर आप शहद का सेवन कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये दोनों में ही क्या पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट। और कार्बोहाइड्रेट क्या करता है, हमारे शरीर को इंस्टेंट एनर्जी देता है, तुरंत एनर्जी देता है। जब आप जिम के लिए जाते हो तो आपको केले का सेवन के लिए बोला जाता है कि केला खा लीजिएगा। केला खाने का रीजंस क्या है कि आपको एनर्जी मिलती है, है ना, उसमें कार्बोहाइड्रेट होता है, तो आपको इंस्टेंट एनर्जी देता है भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भोजन एक प्रमुख अंग है स्टार्च का, ग्लूकोज का, कार्बोहाइड्रेट का या सेल्यूलोज का। तो an important part of food is, जो भोजन है ये किसका एक उदाहरण है बताएंगे। भोजन से क्या प्राप्त होता है? हाँ, ग्लूकोज भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, ग्लूकोज भी इस्तेमाल किया जा सकता है भाई। भोजन जो है, आप भोजन करते हो, ये भी क्या करता है, ये भी तो आपको एनर्जी देता है या नहीं, है ना। जब आपको भूख लगती है, आप दबा के ठूसते हो, तो इससे भी तो एनर्जी मिलती है ना, ऊर्जा मिलती है। तो ये क्या है भाई, ये है कार्बोहाइड्रेट का ही एक कारण होता है, उदाहरण होता है भाई, है ना। इसमें भी क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट ही होता है जो आपको क्या देता है, ऊर्जा देता है, तुरंत, एकदम तुरंत आपको ऊर्जा ये प्रदान करता है। बातें क्लियर हुई यहां तक? चलिए ऑप्शन नंबर सी सही होगा। रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? न्यूटन का तृतीय नियम, न्यूटन का प्रथम, सेकंड या आर्किमिडीज का सिद्धांत। जो रॉकेट है ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रॉकेट जो है ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है भाई? हाँ ठीक है ना, रॉकेट ये न्यूटन के तीसरे लॉ जो है, उसका थर्ड लॉ है, उस पर क्या करता है, उस पर कार्य करता है, ठीक है ना। कौन इस प्रकार खाते हैं भाई, क्या बोल रहे हो यार, समझ नहीं। हाँ ठीक है, तो ये थर्ड लॉ ऑफ न्यूटन पर कार्य करता है, यानी कि एक्शन का रिएक्शन आपने देखा होगा, है ना, एक्शन का रिएक्शन आपने देखा होगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, न्यूटन का तृतीय नियम पर रॉकेट सिद्धांत कार्य करता है। जो आपने रॉकेट देखा है ना, रॉकेट जब छूटता है तो रॉकेट जब छूटता है तो ये नीचे इतना ही फोर्स जनरेट करता है, नीचे नीचे फोर्स जनरेट करता है, तो इससे इसको क्या मिलता है, एक तरीका से पावर मिलती है ऊपर जाने के लिए, फोर्स जनरेट करना। तो ये थर्ड लॉ ऑफ न्यूटन है जो कि एक्शन और रिएक्शन पर आ, कार्य करता है, है ना। यानी कि आप अगर कोई एक्शन कर रहे हो तो इसका रिएक्शन भी आपको मिलेगा। जैसे आप कभी-कभी जब मस्ती टाइम में होते हो, है ना, किसी को दीवार में घुसा मारते हो या लात मारते हो, तो आप जब एक्शन करोगे तो उसका रिएक्शन भी आपको मिलेगा, तो आपको दर्द होता है, पीड़ा होती है, चोट लगती है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची वन और सूची सेकंड का मिलान करना है। एक तरफ आपको दी गई है भौतिक राशियां और दूसरी तरफ दिया गया है इकाइयां। तो त्वरण की इकाई कौन सी है, बल की इकाई कौन सी है, कृत कार्य की इकाई कौन सी है, आवेग की इकाई कौन सी है, बताएंगे। बल जो है, बल की इकाई क्या होती है भाई, बल की इकाई क्या होती है, ऊपर तक ये, बल की इकाई क्या होती है भाई, बल की इकाई क्या होती है, ठीक है, जल्दी से बताएंगे। आपका नाम लीजिए, अनिल बैंड, ठीक है, चलिए अनिल बिंड, बहुत बढ़िया, है ना। अगर आपको बल का पता है, है ना, बल का भी अगर आपको पता है तो आप बी का क्या करेंगे, थ्री लगा देंगे। वहीं पर त्वरण का पता है तो मीटर पर सेकंड कर देंगे, क्या कर देंगे, मीटर पर सेकंड कर देंगे, यानी कि ए का तो फोर हो जाएगा, बी का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। जब आपको कार्य का पता है तो कार्य का जूल होता है और आवेग का पता है तो ये आपका न्यूटन सेकंड होता है। तो क्या हो गया यहाँ पर, चार तीन एक दो, क्या हो गया, चार तीन एक दो। अब ढूंढिएगा कहाँ पर है, एक दो तीन चार, दो तीन चार एक, तीन चार एक दो या चार तीन एक दो, तो ऑप्शंस क्या हो जाएगा यहाँ पर, डी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, चार तीन एक दो, है ना, क्योंकि हमें दो का जानकारी थी। ऐसे क्वेश्चंस करना आसान है, लेकिन तब कर पाओगे जब आपने कुछ पढ़ रखा होगा, है ना, तुक्का नहीं लगा सकते, है ना, तुक्का नहीं लगा सकते, थोड़ा बहुत तो जानकारी चाहिए। अगर दो का नहीं पता है कोई बात नहीं, लेकिन अगर दो का पता है और दो पर आप चांस ले सकते हैं। क्लियर। चलिए तो ध्यान रखिएगा, ये आपका जो बैच है एएलपी के लिए, इसमें आपको सीबीटी वन और सीबीटी टू दोनों के लिए क्लासेस मिलेंगी, क्लासेस लाइव रिकॉर्डेड होंगी, क्लास नोट्स होंगे, डाउट सेशंस आपको दिया गया है, संपूर्ण बिल्कुल बेसिक से आपको ये मिलने वाला है। और उत्तराखंड पुलिस के लिए आपका स्पेशल बैच है जिसमें क्लासेस रिकॉर्डेड है, डाउट सेशंस हैं, है ना, और पीडीएफ आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी, हमारे SSC maker एप्लीकेशंस पर मिल जाएगी, ठीक है। चलिए, लोहे की कील पारे में क्यों तैरती है जबकि यह पानी में डूब जाती है?
लॉजिकल क्वेश्चंस है भाई ये ये क्या है? लॉजिकल क्वेश्चंस हैं, अप्लाइड साइंस जिसको कहा जाता है। जो लोहे की कील है ये पानी में तो डूब जाती है लेकिन पारे पर तैरती है, ऐसा क्यों? क्या रीजन है? क्योंकि साइंस के, के पीछे एक क्वेश्चन छोड़ देती है वाई। साइंस अपने पीछे एक क्वेश्चन छोड़ देती है जिसको हम कहते हैं वाई, ऐसा क्यों? ठीक है, चलिए, लोहे के पारे से रासायनिक क्रिया की प्रवृत्ति पानी की तुलना में कम होने के कारण लोहे का भार पानी से अधिक है तथा पारे से कम है। लोहे का घनत्व पानी से अधिक है तथा पारे से कम है। बताइएगा जल्दी से बताएंगे। या फिर पा, पारा पानी से भारी है, पारा पानी से भारी है। तो यहां पर ध्यान रखना जो लोहे का घनत्व है ये पानी से अधिक है तथा पारे से कम है, क्योंकि आपको पता है सबसे भारी जो धातु है ये क्या है, मरकरी है, या जिसको पारा कहा जाता है। तो लोहे का जो घनत्व है ये पानी से, डेंसिटी पानी से ज़्यादा है लेकिन पारे से कम है। बहुत बढ़िया, क्यों होगा उसका लॉजिक पता होना चाहिए। उसका लॉजिक अगर पता है तो फिर प्रॉब्लम नहीं है, है ना, क्योंकि पारा जो है ये भारी धातु होता है। चलिए, जब कोई व्यक्ति चंद्रमा पर उतरता है तो उसके शरीर में उपस्थित पदार्थ की मात्रा में परिवर्तन हो जाता है, भार घट जाता है तथा मात्रा अपरिवर्तित रहती है। भार में परिवर्तन होता है, मात्रा तथा भार दोनों में कमी आ जाएगी। यानी कि जब आप आपको चंद्रमा पर भेजा जाएगा, है ना, आने वाले समय में कुछ ऐसे बच्चे हैं जो चंद्रमा पर जाएंगे, है ना, तो वहां जाने के बाद आपका जो बॉडी है उसके साथ में क्या रिएक्शन होगा, है ना। अच्छा, आपके हाथ कब पीले होंगे? आपके हाथ भी भाई जल्द ही पीले होंगे, है ना। इन हाथ को पीले करने के चक्कर में हाथ लाल मत करा लेना अपने, है ना। चलिएगा, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका भार घट जाता है तथा मात्रा अपरिवर्तित रहती है। क्या ये बात सही है या नहीं? बिल्कुल, आपका जो भार घट जाएगा, है ना, लेकिन मात्रा क्या हो जाएगी, मात्रा अपरिवर्तित यानी कि सेम रहने वाली है, भार आपका घट जाएगा। ठीक है, तो कितना भार घटता है कोई बता सकता है? चंद्रमा पर यहां पर जो द्रव्यमान में अंतर होता है ये कितना होता है, कोई बताएगा बच्चा कितना अंतर पाया जाता है? क्योंकि ये क्वेश्चंस बनता है कि जब किसी व्यक्ति का भार यहाँ पर 100 केजी है, जब वो चंद्रमा पर जाता है तो उसका भार कम हो जाता है, तो कितना कम हो जाता है बताएंगे। वेरी गुड, जल्दी से, वेरी गुड भाई। सौरभ, अर्पिता, चंदन, अभिषेक, मोनिका, मोनिका सैनी, पूजा, भोला, कलवा डोन, नेहा, उज्ज्वला, जाकिर, बिट्टू, चलिए भाई बहुत बढ़िया, आप सभी का स्वागत है। जो बच्चे पहली बार आज क्लास में आए उनका भी बहुत बहुत स्वागत सभी बच्चों का। एक बार सभी बच्चे मिलकर सेशन को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, जिससे क्लास ये सभी बच्चों तक पहुंचे एक बार, है ना, सभी बच्चे क्लास से जुड़ें। चलिएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए कि वाष्प ईंधन में उबलते हुए जल का तापमान किस कारण से उच्च हो सकता है? जल में विलीन पदार्थ होता है, बॉयलर के अंदर निम्न दाब होता है, बॉयलर के अंदर उच्च दाब होता है, या फिर अग्नि अत्यधिक उच्च तापमान पर होती है। यानी कि वाष्प ईंधन जब उबलता है तो उबलते हुए जल का तापमान किस कारण से उच्च हो जाता है, ये किस कारण से उच्च हो जाता है? एक बटा छः, वेरी गुड, है ना, एक बटा छः, बहुत बढ़िया भाई, एक बटा छः हो जाएगा, है ना। वाष्प ईंधन है, वाष्प ईंधन का मतलब समझ रहे हो ना, वाष्प चलने वाला ईंधन उबलते हुए जल का तापमान किस कारण से उच्च होता है? बॉयलर के अंदर उच्च दाब होता है, जो प्रेशर होता है ना ये काफी हाई होता है, इस कारण से ही पानी का जो तापमान है ये बढ़ जाएगा, है ना, ये तापमान उच्च हो जाता है, ठीक है ना। चलिए, कौन से टाइम की चाय है ये? ग्यारह एम की चाय है भाई। चलिए, वस्तु को गर्म करने पर उसके अणु जो हैं ये कैसे हो जाते हैं, है ना। कोई वस्तु है, या आपने देखा होगा जब आप अग्नि जलाते हो, अग्नि इन द सेंस जब घर में चूल्हा वगैरह जलाते होंगे या कहीं पर आग लगती है, है ना, तो आग लगती है उसके और पास की जो वायु है ये बहुत तेजी से भागना स्टार्ट हो जाती है। इसको आप देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, बड़े ध्यान से, है ना। गर्मियों में भी आपको ये दिखाई देगा, सर्दियों में थोड़ा सा आपको हो सकता है उस तरह की चीज़ें दिखाई ना दे, लेकिन गर्मियों के समय आपको जहाँ पर अग्नि जली होती है उसके और पास का जो क्षेत्र है वहाँ की जो वायु है वो तेज़ी से आपको जाते हुए चलते हुए दिखाई देगी। तो इसके कारण क्या होता है कि चाल बढ़ जाती है, है ना। अणु जो होते हैं इनकी चाल बढ़ेगी या कम होगी, बिल्कुल। तो ये क्या होता है, चाल बढ़ जाती है, है ना, चाल बढ़ जाती है गर्म करने पर। तो ऑप्शंस क्या हो जाएगा यहाँ पर, ए सही हो जाएगा। इसका एग्जाम्पल को आप स्लाइड देख सकते हो, है ना, आज ही आप इसको करके देख सकते हैं, लेकिन कहीं ऐसे जगह पर करना जहां पर जान माल का खतरा ना हो, कभी पता चले कि आप आग लगा के चल दिए वहां कुछ और ही वहां पर हो रहा है, ठीक है ना। तो ये आप देख सकते हैं इस चीज़ को। ऐसा गर्मियों में आपने देखा होगा, गर्मियों में जब आप दूर देखते हो तो आपको क्या है, आपको ऐसा दिखाई देता है कि पानी पड़ा हुआ है या फिर जो हवा है हवा से भाप सी निकल रही है। तो वो यही रीज़न होता है कि जब पृथ्वी गर्म होती है तो गर्म होने के बाद जो उसके और पास की वायु है ये ऊपर उठना स्टार्ट हो जाती है, ये भागना स्टार्ट कर देती है, उड़ना स्टार्ट कर देती है एक तरीका से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है? अनुप्रस्थ है, अनुदैर्ध्य है, विद्युत चुंबकीय है। अच्छा, विद्युत चुंबकीय जो तरंगे हैं इनका उदाहरण क्या होता है बताइएगा। The nature of sound waves या अप्रगामी होती हैं, जो ध्वनि तरंगे होती हैं, ध्वनि मतलब साउंड वेव्स। जैसे मैंने यहां पर कुछ मारा, ये क्या है? ये ध्वनि है, साउंड है। तो ये कैसी है भाई? ये है आपका अनुप्रास्थ, है ना। ये अनुप्रास्थ ट्रांससेसिव वेव्स को कहा जाता है। विद्युत चुंबकीय तरंगे जो होती हैं, जो प्रकाश की किरणें होती हैं, प्रकाश की किरणें जो हैं ये कैसी हैं? ये तरंगे हैं, विद्युत चुंबकीय तरंगे इनको कहा जाता है। क्वेश्चंस आते हैं तरंगों से भाई, तरंगों से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं मेरे भाई, ध्यान रखना इस चीज को आप। हाँ, इसलिए इतनी गर्मी होती है, इसलिए तो नहीं पता, लेकिन हाँ ऐसा होता है। क्लियर हुआ? ये अनुप्रास्थ तरंगे होती हैं, ठीक है ना। और जो सूर्य की किरणें हैं, जो उनसे तरंगे आ रही हैं, उनको हम कहते हैं विद्युत चुंबकीय तरंगे, ठीक है ना, विद्युत चुंबकीय तरंगे, बिल्कुल ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तक तल व ध्वनि स्रोत के बीच में न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? जैसे मान के चलें आप किसी कमरे में खड़े हैं या कहीं किसी जगह पर खड़े हैं, आप कुछ बोल रहे हैं, तो अगर उसकी आपको प्रतिध्वनि सुननी है, आवाज़ वापस सुननी है, तो न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? ये 10 मीटर होनी चाहिए, 17 मीटर होनी चाहिए, 24 मीटर या फिर 30 मीटर। अगर आप जो है 17 मीटर दूर किसी वस्तु के खड़े हैं, किसी ऐसे माध्यम के जहां से आपकी आवाज़ टकराती है, तो टकराने के बाद वो वापस आपको सुनाई देगी, लेकिन ये दूरी कितनी होनी चाहिए? 17 मीटर होनी चाहिए। इसको किलोमीटर मत कर देना, ये मात्र 17 मीटर है, 17 मीटर है, ध्यान रखना, इसको किलोमीटर मत कर देना भाई, वरना गड़बड़ा जाएगा मामला, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि रडार की कार्य प्रणाली निम्न में से किस सिद्धांत पर कार्यरत है? ये रेडियो तरंगों का अपवर्तन है, रेडियो तरंगों का परावर्तन है, डॉपलर प्रभाव इसको कहते हैं, या रमन प्रभाव, रमन या रमन जिसको कहा जाता है, जो कि फिजिक्स में है, है ना, रमन प्रभाव। The working system of radar is based of the following principle. ये किस प्रिंसिपल पर कार्य करता है भाई, बताएंगे? रडार किस प्रिंसिपल्स पर कार्य करती है? फटाफट से आंसर करना है भाई। रिफ्लेक्शंस पर, है ना, रिफ्लेक्शंस ऑफ रेडियो वेव्स पर परावर्तन, है ना, ऑप्शंस बी सही हो जाएगा, है ना, ऑप्शन नंबर बी सही होगा, रेडियो तरंगों का परावर्तन, रिफ्लेक्शन होना उनका, है ना। चलिए नेक्स्ट है, प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है, जिसे कहते हैं अनुप्रास्थ कहते हैं, अनुदैर्ध्य कहते हैं, प्रगामी कहते हैं, या फिर तक्षण, तीक्ष्ण इसको, यानी कि शार्प, तेज इसको कहा जाता है। तो प्रकाश को क्या कहा जाता है वही बताएंगे।
भाई साहब ये इसका टाइपिंग मिस्टेक है, है ना, प्रकाश का ये टाइपिंग मिस्टेक कहा है, इसको हम फोटोन कहते हैं, फोटोन इसको लिखेंगे, फोटोन, है ना। ये ऑप्शंस गलत हो गए इसमें, इनको फोटोन कर लीजिएगा। इसको क्या करेंगे, फोटोन कर लेना भाई, इसको, इसको क्या करना है, फोटोन करना है आपको, फोटोन करेंगे इसको, ठीक है, फोटोन होगा, इसको डायरेक्टली फोटोन आंसर करना है आप सभी को। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने की थी? स्नेल ने, न्यूटन ने, मैक्सवेल ने या फिर यंग ने? या फिर यंग ने बताएंगे। तो प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की जो खोज की, यानी कि बताया कि जो तरंगे चलती हैं प्रकाश की, ये विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं। ये कैसी हैं? ये मैग्नेटिक, अल्ट्रा मैग्नेटिक हैं। तो ये किसने किया था? मैक्सवेल ने। किसने? मैक्सवेल ने। आंसर नंबर क्या हो जाएगा आपका 33 का, यहाँ पर सी सही हो जाएगा, है ना, सी सही हो जाएगा भाई, ठीक है। चलिएगा, ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भौतिक का कौन सा नियम यह बताता है कि जब दो विद्युत आवेश के बीच दुगनी दुगनी हो जाए तो उनके बीच बल और उनके पूर्व मान से एक चौथाई कम हो जाता है, है ना। तो ये कुलाम का नियम है, स्टफिन का नियम है, पास्कल का नियम है या फिर हुक का नियम है। ये किसका नियम है भाई? ये किसका नियम है बताएंगे कि जब दो विद्युत आवेशों के बीच की दूरी कितनी हो जाए, दुगनी हो जाए, तो उनके बीच जो बल है उसका मान है ये एक चौथाई हो जाता है। इसको कहते हैं कुलाम का नियम। क्या कहते हैं इसको? कुलाम का नियम इसको कहा जाता है, ठीक है ना, इसको कुलाम का नियम कहा जाएगा। वेरी गुड भाई, जे एम डी है ना, जे एम डी, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट, किसी द्रव्य का पीएच मान सात पाया गया, संभवतः यह कौन सा द्रव्य है? जल है, अम्ल है, क्षार है या फिर सलाइन है? The pH value of liquid was found to be seven, probably which liquid is this? तो ये लिक्विड कौन सा है भाई, ये लिक्विड कौन सा है बताएंगे। सात पीएच मान किसका होता है? एसिटिक का, है ना। आपको अगर पता है कि जीरो से लेकर चौदह तक, है ना, जीरो से लेकर चौदह तक, यहां पर सात होता है न्यूट्रल या जिसको उदासीन हम कहते हैं। क्या कहते हैं? उदासीन कहते हैं, है ना। सात से जीरो के बीच में जो होता है या सात से कम होता है उसको हम अम्लीय कहते हैं।
अम्लीय कहा जाता है। जबकि अगर हम बात करते हैं उदासीन के बाद, यहाँ पर अम्लीय के बाद, तो ये होता है क्षारीय, इसको कहा जाता है भाई, क्षारीय इसको कहा जाता है। इसको क्या कहेंगे? क्षारीय कहेंगे। तो ये वाटर का होता है भाई, किसका? वाटर का, यानी कि जल का। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। चलिए, शून्य के बराबर पीएच मान वाला विलयन होता है, शून्य के बराबर, शून्य के बराबर पीएच मान वाला विलयन क्या कहलाता है भाई? ठीक है ना, शून्य के बराबर पीएच मान वाला विलयन क्या कहलाता है बताएंगे, है ना। तो इसको क्या कहा जाएगा? अत्यधिक विलयन कहा जाएगा, अम्लीय विलयन, है ना, अत्यधिक अम्लीय विलयन कहा जाएगा। अब भी चार कर रहे हो, दो सेकंड पहले ही बताया, जीरो से सात तक अम्लीय होता है, है ना, जीरो से सात तक अम्लीय होता है, है ना। चौदह से सात से लेकर चौदह तक ये कैसा होता है? क्षारीय होता है। तो जब आप पीछे आओगे तो ये अत्यधिक अम्लीय एसिडिक होता जाएगा, ये अत्यधिक एसिडिक हो जाएगा। तो ऑप्शंस यहाँ पर बी सही होगा, है ना, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ये तो बिल्कुल अभी दो सेकंड पहले ही आपको बताया था, इसमें ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं थी, अपना दिमाग नहीं लगाना था, क्योंकि आपको सारी चीज़ें फॉर्मेट करके दी गई थी, फिर भी आप अपना दिमाग इसमें लगा रहे हो भाई, है ना। चलिए नेक्स्ट है, एलपीजी का मुख्य घटक क्या है? मीथेन है, इथेन है, पेटेन है या फिर ब्यूटेन है। LPG the main component of methane का मेन कंपोनेंट कौन सा है बताएंगे? ब्यूटेन पाया जाता है, बिल्कुल। <laughs> चलिए वो दिया हुआ था ना उसमें ही, अपना दिमाग नहीं लगाना आपको, सारी चीज़ें दे रखी हैं, बता रखा है, फिर भी मतलब अगर आपको नकल करने के लिए दे दिया जाए तो कुछ बच्चे तो ऐसे हैं जो नकल भी नहीं कर पाएंगे, है ना, नकल करने में भी आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा? डी सही हो जाएगा, है ना, डी सही हो जाएगा। इसमें ब्यूटेन होता है, एलपीजी, यानी एलपीजी का फुल फॉर्म क्या होता है भाई? लिक्विड पेट्रोलियम गैस इसको कहा जाता है। एक एलपीजी अर्थव्यवस्था में भी हम पढ़ते हैं जिसको लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन कहते हैं, लेकिन यहाँ पर ये एलपीजी क्या है? गैस सिलेंडर की बात चल रही है, ठीक है। अच्छा, इसमें जो स्मेल आती है, गंध आती है इसमें, है ना, जब आपको पता चलता है कि हमारा जो सिलेंडर है ये लीकेज है, तो उसमें जो यूज किया जाता है वो कौन सा रसायन होता है, वो कौन कौन सी गैस होती है <clears throat> बताइएगा भाई। <coughs> <clears throat> चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक विद्युत ऋणात्मक तत्व है? लिथियम है, सोडियम है, कार्बन है या फिर नियोन है? Which of following is an electronegative elements? Electronegative elements कौन सा निम्नलिखित में से है, बताएंगे। इथाइल मरकेप्टाइल या mercaptan, sodium, neon, lithium, sodium, carbon. पीछे क्वेश्चन छूट गया, कौन सा? अच्छा अच्छा हाँ भाई ठीक है ठीक है। निम्नलिखित में से जीवाश्म पहले ही कर लीजिएगा, इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर क्या होगा बताएंगे भाई। आपको बताना है कौन सा एक विद्युत ऋणात्मक तत्व है, लिथियम है, सोडियम है, कार्बन है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कार्बन, है ना, ऑप्शन नंबर सी कार्बन इसका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट, यानी कि पिछले वाला क्वेश्चन, जीवाश्म ईंधन में कौन सा स्वच्छतम ईंधन है? निम्नलिखित जीवाश्म ईंधनों में से स्वच्छतम ईंधन आपको बताना है। कोयला हो गया, पेट्रोल हो गया, प्राकृतिक गैस हो गया, डीजल हो गया। Which of following fossil fuel is cleanest fuel, यानी कि स्वच्छ फ्यूल आपको बताना है, वो भी कैसा, वो भी आपको बताना है जो जीवाश्म ईंधन का घटक है। किसका? जीवाश्म ईंधन का। बताएंगे जल्दी से। पेट्रोलियम, क्या सही में पेट्रोलियम है या नहीं, डीजल है या नहीं, प्राकृतिक gas, option number C, very good, ये हो जाएगा प्राकृतिक गैस, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, है ना, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सा एक विद्युत ऋणात्मक तत्व है, ये हो गया। निम्नलिखित में से कौन सा एक अपरूप का उदाहरण नहीं है? हीरा है, ग्रेफाइट है, ओजोन है या फिर स्टील है, या फिर स्टील है अपरूप का उदाहरण, है ना, अपरूप का उदाहरण आपको बताना है भाई। इनमें से कौन सा एक अपरूप का उदाहरण है, बताएंगे। हीरा हो जाएगा सी, प्राकृतिक गैस हो जाएगा, है ना, प्राकृतिक गैस, नेचुरल गैसेस, अपरूप का उदाहरण हीरा, स्टील, ओजोन, ग्रेफाइट, बताएंगे।
ओजोन है ना, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन अर्धचालक नहीं है? सिलिकॉन है, क्रिप्टॉन है, एस्पिरिन है या फिर एथल अल्फाहल है, कौन सा है बताएंगे। अग्निवीर में भी आते हैं भाई ये क्वेश्चंस, कुछ बच्चे पूछ रहे हैं क्या ये अग्निवीर में आते हैं या नहीं आते हैं? आते हैं भाई, अग्निवीर में भी आते हैं, अग्निवीर में भी आते हैं भाई, अग्निवीर में भी आते हैं। ठीक है, चलिए कौन सा अर्धचालक है, है ना, कौन सा अर्धचालक है बताएंगे, है ना, एस्प्रिन हो जाएगा, ये एस्प्रिन हो जाएगा, अर्धचालक नहीं है। चलिए निम्नलिखित में से कौन कच्चे तेल से बना उत्पाद नहीं है? एंथ्रासाइड है, गैसोलीन है, डीजल है या डामर है? कौन सा एक कच्चे तेल से बना उत्पादक नहीं है बताइएगा, जो कच्चे तेल से नहीं बना है, जो कच्चे तेल से नहीं बना है बताएंगे। तो ये क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी सही होगा भाई, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। जो डामर होता है ये कच्चे तेल का क्या नहीं है, उत्पाद या प्रोडक्ट नहीं है। चलिए एग्रोस्टोलॉजी में अध्ययन होता है किसका? तेल बीजों का, फसलों का, घासों का या फिर फलों का, है ना। एग्रोस्टोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? एग्रोस्टोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है भाई, है ना। तो इसमें हम फसलों का अध्ययन करते हैं, किसका? फसलों का अध्ययन करते हैं। चलिए पीडोलॉजी में अध्ययन किया जाता है पादप रोगों का, भूमि का, प्रदूषण का या फिर चट्टानों का। पीडोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? नेटवर्क इशू। पीडोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है?
है ना। तो इसमें हम मृदा, है ना, भूमि या मृदा जिसको कहते हैं, भूमि या मृदा जिसको कहते हैं, उसका अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी सही होगा। तेल प्रदूषण के नियंत्रण में प्रयुक्त होने वाला सुपर बग क्या कहलाता है? इसको कवक विकृति कहते हैं, जीवाणु विकृति कहते हैं, जल पिपिशु कहते हैं या शैवाल विकृति इसको कहा जाता है। शैवाल विकृति इसको कहा जाता है, वे बताएंगे। तो यहां पर आपको बताना है तेल प्रदूषण को नियंत्रण करने में जल पिपिशु कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जल पिपिशु सुपर बग इसको कहा जाता है। निम्न में से कौन एक पत्नी का भाग है? पिस्टिल, स्टेमन, पेटियोल या सेपल? पत्नी नहीं यार, ये पत्ती है भाई साहब, मैं भी तो कह रहा हूँ ये पत्नी कहाँ से आया? ये पत्ती है भाई, पत्ती है ना, लीप जिसको कहते हैं, लीफ, पत्ती है ना, पत्नी नहीं है भाई, अभी आप इसके चक्कर में मत पड़िए, है ना। चलिए, ये पिस्टिल हो जाएगा, स्टेमन हो जाएगा, पेटियोल हो जाएगा या सेपल हो जाएगा? ये सेपल हो जाएगा बताएंगे। तो ये पेटियोल होता है। क्या होता है? ये पेटियोल होता है, पेटियोल। ऑप्शन 46 का सी सही होगा। उस अलिंगिक प्रजनन को जिसमें जड़ों, तनों, पत्तियों से नए पौधे तैयार किए जाएं, किस नाम से जाना जाता है? इनको दान स्पति प्रजनन कहते हैं या मुकुलंजन प्रजनन कहते हैं या कलमी प्रजनन या क्यारी प्रजनन इनको कहा जाता है। कौन सा प्रजनन इनको कहते हैं भाई? हाँ, पत्ती है वो, पत्नी नहीं है, पत्ती है, पत्ती, ठीक है। वो क्या है? पत्ती है, पत्ती, ठीक है। उसको सीरियसली नहीं लेना है, बिल्कुल भी सीरियस मत लीजिएगा, क्योंकि अभी आप दूसरे युद्ध के लिए जा रहे हैं, उसके लिए तैयार हो रहे हैं, तो अभी उस पर फोकस मत कीजिए, है ना। चलिए, तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पर? इसको दान स्फीति प्रजनन कहा जाता है भाई। ऑप्शंस क्या होगा? 70 और 47 का ए। गाजर का रंग किसकी मौजूदगी के कारण ऐसा होता है? ये कैलोरोफिल के कारण होता है या फाइकोसियानिन के कारण होता है या फिर फाइकोथ्रिन के कारण होता है, कैरोटीन के कारण। तो जो गाजर का रंग होता है, कैसा लाल रंग जो होता है, ये किसकी कारण होता है? किसकी उपस्थिति के कारण आपको गाजर का रंग लाल दिखाई देता है? तो आपने एक शब्द सुना होगा कैरोटीन, तो ये कैरोटीन के कारण ऐसा होता है। किसके? कैरोटीन के कारण ऐसा होता है भाई। रिंग रोग के नाम से जाना जाता है। जो रिंग रोग है इसको किस नाम से हम जानते हैं? इसको हम सैथिल रोग कहते हैं, मेथक रोग कहते हैं, बंकी टॉप कहते हैं, वार्ट रोग इसको कहा जाता है। तो ये स्थिल या रिंग डिजीज है, इसको सैथिल रोग के नाम से जाना जाता है। किसके? सैथिल रोग के नाम से इसको जानते हैं भाई। चलिए, करनाल बंट एक बीमारी है धान की, मटर की, राई की या फिर गेहूं की। जो करनाल बंट है ये एक बीमारी है, ये गेहूं में होने वाली एक बीमारी है। किसमें? गेहूं में होने वाली एक बीमारी है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, प्रथम विश्व पर्यावरण दिवस किस दिन मनाया, कब मनाया गया था? 1973 में, 1972 है, 1980 है, 1947 है। कब मनाया गया था प्रथम पर्यावरण दिवस? कब मनाते हैं हम पर्यावरण दिवस? 5 जून को मनाते हैं। और ये प्रथम जो मनाया गया था ये 1974 में भाई, इसको करेंगे 1974, है ना, 1974 इसको कर लेना है, इसको 74 कर लेंगे, है ना। तो ये 1974 5 जून में पहली बार मनाया गया था। क्लियर हुआ? चलिए, आज का ये सेशन कैसा लगा आप ज़रूर बताएंगे। और अभी आपका जो यूपी पुलिस का एग्ज़ाम अभी छूटा होगा 12 बजे, है ना, इसका एनालिसिस आपका होना है, तो आप सभी बच्चे ज़रूर देखिएगा एनालाइज, क्योंकि आपको थोड़ा आइडिया लगेगा कि क्वेश्चंस जो हैं वो किस तरह से क्वेश्चंस आए हैं, कैसे क्वेश्चंस आए हैं, वो सारी चीज़ें आपको जाननी है, ठीक है। तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही। जो बच्चों को अभी डाउट है वो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ध्यान रखेंगे आरआरबी एलपी के लिए आपका जो सीबीटी 1 सीबीटी 2 बैच है, पायलट बैच ये लॉन्च कर दिया गया है। झारखंड पुलिस के लिए स्पेशल बैच आपको रिकॉर्डेड यहाँ पर मिलेगा। और ध्यान रखेंगे मैथ्स और रीजनिंग के लिए जो क्लासेस होती है रात 8 बजे बिल्कुल बेसिक से यूट्यूब पर क्लासेस होती हैं। ये आपका लिंक है SSC maker एप्लीकेशंस का, ये लिंक दिया गया है, इंस्टाग्राम लिंक है, फेसबुक लिंक है, ट्विटर लिंक है, ये आपका यूट्यूब चैनल का लिंक है जो आपको सब्सक्राइब करना और बेल आइकन का बटन दबाना है। तो आज का सेशन आपको कैसा लगा ज़रूर बताएंगे और इसका पीडीएफ हमारे SSC maker एप्लीकेशंस पर मिल जाएगा। एप्लीकेशंस का लिंक ये है, यहाँ से आपको क्लास की पीडीएफ, कोर्स के बारे में और अन्य जानकारी, टेस्ट वगैरह सब चीज़ें यहाँ पर आपको मिलेगी। तो अभी थोड़ी देर बाद आपका एनालाइज शुरू होगा, है ना, तो सभी बच्चे उसमें ज़रूर हाजिर होंगे। अभी के लिए सिर्फ इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।